हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? तो हम लोग पढ़ रहे हैं ATOMIC STRUCTURE, और ATOMIC STRUCTURE में आज एक बड़ा ही महत्वपूर्ण मॉडल पढ़ने वाले हैं। ATOMIC STRUCTURE में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछता है इसी मॉडल से पूछता है, जिसको हम लोग बोर मॉडल के नाम से पुकारते हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में ना बोर मॉडल से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, और न्यूमेरिकल्स भी सबसे ज़्यादा यहीं पर है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है ATOMIC STRUCTURE का यही है, बोर मॉडल ऑफ एटम। तो चलो भाई शुरू करते हैं। जो अगला मॉडल है और सबसे इम्पॉर्टेंट मॉडल है Bohr model. Bohr model of atom basically कहता ये है कि लास्ट क्लास में जो हम लोगों ने पढ़ा था, क्या पढ़ा था भाई? प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी, उसी पर आधारित है। This model is based on Planck's quantum theory. Planck's quantum theory क्या बताता था? ये जो रेडिएशन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, जो लाइट वगैरह है, वो पार्टिकल नेचर का है। पार्टिकल नेचर का, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी के अनुसार पार्टिकल नेचर का है। तो प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी पर आधारित है। और न्यूटोनियन फिजिक्स, न्यूटन्स के जो आप लोगों ने नियम पढ़े फिजिक्स में, जो पढ़ते हो फोर्स वगैरह, कि फोर्स इक्वल टू होता है एम गुने ए, मास गुने एक्सेलेरेशन, है कि नहीं? जो भी आप न्यूटनियन फिजिक्स पढ़ते हैं, न्यूटन के अनुसार जो फिजिक्स पढ़ते हैं, वो यहाँ पर भी अप्लाइड होगा और उसी पर आधारित है। तो पहली बात हम लोगों ने क्या सीखा कि ये जो बोर मॉडल है वो आधारित है किस पर? ये पूछता भी है प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी पर, और किस पर? न्यूटोनियन फिजिक्स पर। अब इस थ्योरी के अनुसार कुछ पॉइंट्स हैं, एक एक करके हम लोग पॉइंट्स लेते हैं, है कि नहीं? पहला पॉइंट ये कहता है कि एटम, पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं, एटम जो होता है इसमें एक बहुत ही छोटा और बहुत ही भारी, मतलब हैवी सेंटर में न्यूक्लियस होता है एटम के। An atom consists of a very small and very heavy positively charged. कैसा चार्ज? न्यूक्लियस पर पॉजिटिव चार्ज होता है और बिल्कुल एटम के सेंटर में होता है, आपको सबको पता है। वही लिखा है पहला point, an atom consists of a very small and heavy positively charged nucleus at its centre. दूसरा पॉइंट, निगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन, है कि नहीं? जो निगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल है, क्या बोलते हैं उसको? इलेक्ट्रॉन। वो न्यूक्लियस के चारों तरफ सर्कुलर ऑर्बिट में राउंड मार रहा होता है, वही लिखा हुआ है, negatively charged electron revolves around the nucleus in circular orbits without emitting any energy. Circular orbit में घूम रहा है, लेकिन जिस ऑर्बिट में घूम रहा है उस ऑर्बिट में एनर्जी को रिलीज नहीं कर रहा, यानी कि एनर्जी उसके फिक्स है। बात समझ में आ रही है? इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, न्यूक्लियस के चारों तरफ घूम रहा है सर्कुलर ऑर्बिट्स में, लेकिन जिस ऑर्बिट में भी घूम रहा है उस ऑर्बिट की एनर्जी फिक्स है और वो इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिट में एनर्जी रिलीज नहीं कर रहा। ये पोस्टुलेट्स है, इसको थ्योरी कहते हैं। ये दो पॉइंट हुआ। अब तीसरे पॉइंट्स की बात करते हैं। तो दो पॉइंट याद हो गया। कौन से दो पॉइंट्स हैं? पहला पॉइंट कि एटम में एक बिल्कुल सेंटर में पॉजिटिवली चार्ज्ड छोटा सा बहुत भारी न्यूक्लियस होता है और उस न्यूक्लियस जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड है उसके बाहर में इलेक्ट्रॉन जो कि नेगेटिवली चार्ज्ड है सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा होता है और जब भी किसी ऑर्बिट में घूम रहा है तो एनर्जी रिलीज नहीं करता। तीसरा point, out of infinite orbits, orbits तो इनफाइनाइट हो सकता है ना, an electron revolves only in those orbits which has its angular momentum equal to integral multiple of h upon 2 pi. H upon 2 pi. H क्या है? प्लैंक्स कांस्टेंट, लास्ट क्लास में सिखाया था। It means angular momentum is quantized. क्या कहता है? बहुत सारे ऑर्बिट्स हैं, इनफाइनाइट ऑर्बिट्स हैं, जिसमें कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर सकता है। तो क्या सारे ही जितने भी ऑर्बिट्स है सब में सर्कुलेट कर रहा होता है, घूम रहा होता है, राउंड मार रहा होता है क्या? तो आंसर है नहीं। इलेक्ट्रॉन इनफाइनाइट ऑर्बिट्स में जो भी पॉसिबल है सब में नहीं घूम रहा होता है। इलेक्ट्रॉन उन्हीं ऑर्बिट्स में घूम रहा होता है, राउंड मार रहा होता है जिसका कि एंगुलर मोमेंटम इंटीग्रल मल्टीपल होता है एच अपॉन टू पाई का। अब ये एंगुलर मोमेंटम क्या होता है सर? ये तो अभी हम लोगों ने पढ़ा नहीं, फिजिक्स में पढ़ना होता है। लीनियर मोमेंटम तुम्हें पता होगा, लीनियर मोमेंटम होता है मास गुने वेलोसिटी। मास में वेलोसिटी से मल्टीप्लाई करने पर लीनियर मोमेंटम मिलता है। और लीनियर मोमेंटम जो एम गुने भी आया उसमें अगर आर से, रेडियस वेक्टर आर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एंगुलर मोमेंटम मिलता है। यानी एंगुलर मोमेंटम किसी भी एक पार्टिकल का जो होता है वो इस तरह से होता है, एम गुने भी, ये भी क्या है? वेलोसिटी, मास, एम क्या है? मास, किसका? यहां पर इलेक्ट्रॉन का है, पार्टिकल इलेक्ट्रॉन है जो कि घूम रहा है, रिवॉल्व कर रहा है, तो ये लीनियर मोमेंटम हुआ। इसी में अगर आर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये जो है एंगुलर मोमेंटम हो जाता है, एंगुलर मोमेंटम। अब ये जो एंगुलर मोमेंटम होगा एम गुने भी गुने आर, यही एंगुलर मोमेंटम कहलाता है। किसका? इलेक्ट्रॉन का, जो भी पार्टिकल रोटेट कर रहा है, घूम रहा है। तो ये जो एंगुलर मोमेंटम होगा वो कितना होना चाहिए? एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल, यानी कि एन गुने h upon two pi, h upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल। तो इंटीजर से मल्टीप्लाई कर दिया एन से, जहां पर एन है क्या? एक positive integer, where n is a positive integer, जैसे n equal to one, n equal to two, n equal to three। यही जो एन है ना, इसी को हम लोग ऑर्बिट नंबर कहते हैं, ऑर्बिट नंबर कहते हैं, शेल नंबर कहते हैं, एनर्जी लेवल कहते हैं, एटसेट्रा। आप इनऑर्गेनिक CHEMISTRY में इलेक्ट्रॉन का कॉन्फ़िगरेशन वगैरह पढ़े होगे तो एक प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है, यही प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एन है। एन का मतलब क्या? ऑर्बिट नंबर, जिस ऑर्बिट में घूम रहा है। तो एन का वैल्यू एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, एक पॉजिटिव इंटीजर होगा। क्या सीखा? जितने भी ऑर्बिट्स पॉसिबल है, कितने ऑर्बिट्स पॉसिबल है? इनफाइनाइट, सब में इलेक्ट्रॉन नहीं घूमता, उन्हीं ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन घूम रहा होता है जिसका कि एंगुलर मोमेंटम m गुने v गुने r, इसको बोलते हैं एंगुलर मोमेंटम। यह परिभाषा है, यह फार्मूला है एंगुलर मोमेंटम का। फिजिक्स में पढ़ोगे लीनियर मोमेंटम गुने r, ये r क्या है? रेडियस वेक्टर। न्यूक्लियस से उस इलेक्ट्रॉन का जो डिस्टेंस है वही r है। M क्या है? मास है, किसका? पार्टिकल का। हमारे पास पार्टिकल कौन रोटेट कर रहा है, कौन घूम रहा है? इलेक्ट्रॉन। V क्या है? वेलोसिटी। तो m गुने v गुने r angular momentum हुआ, तो उन्हीं ऑर्बिट्स में घूमेगा जिसका कि angular momentum h upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल होगा। या तो h upon two पाई होगा, या दो गुने h upon two पाई होगा, या तो तीन गुने h upon two pi. N का वैल्यू एक दो तीन चार पांच छह पॉजिटिव इंटीजर होगा। H क्या? प्लैंक्स कांस्टेंट है। आर रेडियस हो गया, v क्या हो गया? वेलोसिटी, जहां पर कि m हो गया मास, किसका? उस पार्टिकल का जो कि घूम रहा है। कौन घूम रहा है? इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। ये v क्या है? वेलोसिटी है इलेक्ट्रॉन का। और ये r क्या है? ये है रेडियस बाई रेडियस किसका? ऑर्बिट का, जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है उसका रेडियस। नोट करो, ये तीसरा पॉइंट हुआ। इन पॉइंट्स को याद रखना है और इन पॉइंट्स को याद रखते हुए आगे का डेरिवेशन भी होने वाला है और थ्योरी में भी पूछता है। तो तीन पॉइंट हुआ भाई। पहला पॉइंट क्या? एटम में बिल्कुल सेंटर में एक न्यूक्लियस होता है जो कि पॉजिटिव होता है, बहुत छोटा होता है और बहुत भारी होता है। दूसरा पॉइंट क्या? इलेक्ट्रॉन जो कि निगेटिवली चार्ज होता है, घूम रहा होता है, रिवॉल्व कर रहा होता है न्यूक्लियस के चारों तरफ सर्कुलर ऑर्बिट्स में। क्या हर जगह घूमता है? क्या सारे ऑर्बिट में घूमता है? बहुत सारे ऑर्बिट हो सकते हैं, इनफाइनाइट हो सकता है, नहीं, सारे ऑर्बिट में नहीं घूमता, उन्हीं ऑर्बिट्स में घूम रहा होता है जिसका कि angular momentum h upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल, अर्थात एंगुलर मोमेंटम क्या, m गुने v गुने r, it is equal to N H upon two pi. H upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल, एन का वैल्यू क्या होगा? एन एक पॉजिटिव इंटीजर है जो कि एक दो तीन चार पांच हो सकता है, कोई भी एक पॉजिटिव इंटीजर। उस एन को ही हम लोग ऑर्बिट नंबर कहते हैं, शेल नंबर कहते हैं या एनर्जी लेवल भी कहते हैं, जिसको कि आपने अगर थोड़ी बहुत इनऑर्गेनिक पढ़ी होगी तो उसको प्रिंसिपल क्वांटम नंबर भी कहते हैं। चौथा point, an orbit has fixed energy associated with it These orbits are called stationary orbits. तो जिन ऑर्बिट में भी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है उसकी एनर्जी फिक्स होती है। क्यों? क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन जिस ऑर्बिट में घूम रहा है वहां पर एनर्जी रिलीज नहीं करता, तो एनर्जी रिलीज नहीं कर रहा तो उसकी एनर्जी फिक्स है। तो जिस ऑर्बिट में भी घूम रहा है वहां पर इलेक्ट्रॉन की एनर्जी फिक्स है। तो एनर्जी फिक्स होने की वजह से उन ऑर्बिट्स को एक नाम से ही पुकारते हैं स्टेशनरी ऑर्बिट्स। और इन ऑर्बिट्स का नाम भी होता है क्या भाई? अगर हम ऑर्बिट कह दें, ऑर्बिट नंबर, ऑर्बिट नंबर या शेल नंबर या एनर्जी लेवल, ऑर्बिट कहो शेल कहो, इस सेंटेंस को हम बहुत बार बोलेंगे, ऑर्बिट कहो, शेल कहो, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर कहो, एनर्जी लेवल कहो, सब बात सेम है। तो इसको नोटेशन से भी हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे ऑर्बिट नंबर वन हो गया के, दो तीन चार पाँच छः, इस तरह से। तो के से शुरुआत होता है, ये कन्वेंशन है, के एल एम एन ओ पी, इस तरह से करते हैं। नोट करो इसको। तो क्या सीखा भाई? सेंटर में न्यूक्लियस होता है, पॉजिटिवली चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा होता है बिना एनर्जी को रिलीज किए हुए। सारे ऑर्बिट में नहीं घूमता बल्कि सिर्फ उन्हीं ऑर्बिट में घूमता है जिसका कि angular momentum M V R N H upon two pi के बराबर होता है। एक फार्मूला है M V R equal to N H upon two pi. ये एन क्या है? एक पॉजिटिव इंटीजर है, एक दो तीन चार पाँच छः। और जिस ऑर्बिट में घूम रहा होता है, चूंकि वहां पर एनर्जी रिलीज नहीं करता इलेक्ट्रॉन, इसलिए उन ऑर्बिट्स की एनर्जी फिक्स होती है। जैसे एन इक्वल टू वन उसकी एनर्जी फिक्स होगी, एन इक्वल टू टू उसकी एनर्जी फिक्स होगी। इसीलिए इन ऑर्बिट्स को एक और नाम से पुकारते हैं स्टेशनरी ऑर्बिट्स, जिसको कि आप नौवां दसवां में पढ़े होंगे और इनऑर्गेनिक CHEMISTRY में भी मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत पढ़े होंगे। के एल एम एन ओ सबसे नज़दीक वाला जो ऑर्बिट है न्यूक्लियस का उसको हम लोग के कहते हैं, एन इक्वल टू वन के लिए के, उसके बाद फिर K L M N O P, very easy. पांचवा point, if an electron gets energy then it goes to higher energy level. Energy level क्या? एनर्जी लेवल कहो, शेल नंबर कहो, ऑर्बिट नंबर कहो, सब बात सेम है। क्या कहता है? कोई एक इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी लेवल में है, if an electron, इसमें और भी ऐड कर सकते हो, इन लोअर एनर्जी लेवल, कोई एक इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी लेवल में है और वहां पर वो एनर्जी को एक्सेप्ट करता है, उसको एनर्जी कहीं से मिलती है, रिसीव करता है, तो वो हायर एनर्जी लेवल में चला जाता है और फिर उसको कहते हैं excited electron. When an excited electron, excited electron का मतलब क्या? इलेक्ट्रॉन जो हायर एनर्जी लेवल में गया है, electron which is in higher energy level, उसको कहते हैं एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन। तो when an excited electron loses energy, it comes back to lower energy level. क्या कहता है? जैसे देखो भाई, ये हो गया न्यूक्लियस, ये पहला वाला ऑर्बिट हो गया के, या एन इक्वल टू वन, ये हो गया दूसरा वाला ऑर्बिट, ये हो गया तीसरा वाला, ये चौथा, इस तरह से पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, इंटीग्रल वैल्यू कहीं तक भी जा सकता है। तो कोई एक इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी लेवल में था, ये एन इक्वल टू वन है, ये एन इक्वल टू वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव, सिक्स, सेवन, एट। तो सबसे लोअर जो एनर्जी है वो न्यूक्लियस के करीब है, यानी जैसे जैसे दूर जाते हैं, हम लोग इसको प्रूव भी करेंगे, जैसे जैसे हम दूर जाते हैं न्यूक्लियस से वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ते जाती है, इनफाइनाइट पर एनर्जी उसकी मैक्सिमम है, और सबसे कम एनर्जी जो है वो बिल्कुल न्यूक्लियस के पास यानी एन इक्वल टू वन, इसको हम लोग ग्राउंड स्टेट भी कहते हैं। आगे भी पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत अभी बोलते जा रहे हैं जिससे कि तुमको सुनने का अभ्यास हो जाए। N equal to one ground state, ये सबसे मिनिमम एनर्जी वाला ऑर्बिट है। और यहां पर कोई एक इलेक्ट्रॉन यहां पर था और इसको एनर्जी कहीं से मिली, बहुत तरीका है एनर्जी गेन करने का, thermal energy, light energy, main energy. अब ये जो इलेक्ट्रॉन है अगर एनर्जी रिसीव करता है तो हायर एनर्जी लेवल में जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी लेवल में जाएगा। और मान लो यहां आ गया, तो कोई एक इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी में लेवल में था तो इलेक्ट्रॉन एनर्जी को गेन करने के बाद हायर एनर्जी लेवल में जाता है। और यदि यही एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन है उसको बोलेंगे एक्साइटेड, एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन n equal to one को छोड़ करके किसी दूसरे लेवल में है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, सबको कहते हैं एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है, हायर एनर्जी लेवल में है, तो वो एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन भी अपनी एनर्जी लूज कर सकता है। तो क्या करेगा, ये वापस भी आ सकता है, बहुत तरीके से आता है, हो सकता है यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, या डायरेक्ट यहां से यहां आए। अरे वही तो लाइन स्पेक्ट्रम बनाता था, सिखाए थे लाइन स्पेक्ट्रम, काफी डिटेल में हम लोग पढ़ने वाले हैं यहां पर। तो ये इलेक्ट्रॉन जो कि हायर एनर्जी लेवल में है और लोअर एनर्जी लेवल में लौटता है, मान लो कि यहां से चला और ground state n equal to one पर लौटा, तो क्या होगा, एनर्जी रिलीज करेगा। ये एनर्जी डिफरेंस के बराबर, इस लेवल और इस लेवल के एनर्जी के डिफरेंस के बराबर ये एनर्जी रिलीज करता है in the form of radiation, है कि नहीं? तो एनर्जी is emitted, higher से लोअर में जाएगा तो एनर्जी रिलीज होगा, और यही लोअर से हायर में जाएगा तो ये एनर्जी इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। ये इलेक्ट्रॉन ना एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, ये इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी लेवल में इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा तो हायर में जाएगा, और हायर वाला अगर लोअर में लौटता है तो रेडिएशन के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होता है, जिससे हमको मिलता है लाइन स्पेक्ट्रम, जो कि आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो एक बात हम बार बार कह रहे हैं, जिसको हम इस यहां पर पॉइंट करके लिख सकते हैं कि जैसे जैसे न्यूक्लियस से दूर जाते हैं वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ते जाती है। As we go away from nucleus, energy of electron increases, यानी इनफाइनाइट पर इसकी एनर्जी मैक्सिमम होगी। अर्थात अगर मान लो कि पांच लेवल है तो एनर्जी पांचवें लेवल का चौथे लेवल की एनर्जी से ही का मतलब एनर्जी पांच का मतलब पांचवा लेवल फिफ्थ ऑर्बिट से ज्यादा होगा, फिर ई थ्री का कम होगा, ई टू का उससे भी कम होगा, और सबसे कम पहला एनर्जी लेवल ऑर्बिट नंबर वन की एनर्जी सबसे कम होगी, जिसको कि ग्राउंड स्टेट भी कहते हैं। तो जैसे जैसे दूर जाओगे वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी जो है बढ़ते जाती है। तो इसका मतलब है कि इनफाइनाइट पर उसकी एनर्जी मैक्सिमम होगी और एन इक्वल टू वन यानी ग्राउंड स्टेट उसको जिसको हम कहते हैं, वहां पर एनर्जी उसकी मिनिमम होगी। तो यहां पर एनर्जी मिलेगा, बेचारा छलांग ला के आगे जाएगा, तो एक्साइटेड स्टेट हो गया। क्या सर ये भी एक्साइटेड स्टेट है? यस बिल्कुल, एन इक्वल टू टू भी एक्साइटेड स्टेट है, एक को छोड़ करके बाकी सब एक्साइटेड स्टेट है, आगे पढ़ेंगे। और एक को है उसको हम लोग कहते हैं ग्राउंड स्टेट, ये मिनिमम एनर्जी में इलेक्ट्रॉन है, एन इक्वल टू वन। तो लोअर एनर्जी लेवल में है तो उसको एनर्जी चाहिए हायर में जाने के लिए, अगर हायर में है तो लौटना चाहेगा। कोई भी वस्तु दुनिया की ना मिनिमम एनर्जी में रहना चाहता है तो लौटना चाहेगा, लौटेगा तो एनर्जी डिफरेंस के बराबर रेडिएशन एमिट करता है, वहीं से लाइन स्पेक्ट्रम जनरेट होता है, जो कि हम लोग पढ़े थे स्पेक्ट्रम में। नोट करो। तो क्या सीखा बच्चे? इलेक्ट्रॉन होता है, इस मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन बिल्कुल सेंटर में बहुत छोटा होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, बहुत भारी होता है, पहला पॉइंट। दूसरा, इलेक्ट्रॉन निगेटिव होता है, सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा होता है और बिना एनर्जी को रिलीज किए हुए घूम रहा होता है। एक ऑर्बिट में घूम रहा है तो बिना एनर्जी को रिलीज किए हुए घूम रहा होता है। तो क्या सारे ऑर्बिट में घूमता है? नहीं, इनफाइनाइट ऑर्बिट्स में से सिर्फ उन्हीं ऑर्बिट्स में घूमेगा जिसका कि एंगुलर मोमेंटम का value integral multiple h upon two pi का, यानी m v r equal to N h upon two pi, एक फॉर्मूला आया, याद कर लेना है। उसके बाद फिर क्या भाई, उसके बाद भी कुछ और भी पॉइंट्स हम लोगों ने पढ़ा कि जैसे जैसे दूर जाते हैं वैसे वैसे एनर्जी इलेक्ट्रॉन की बढ़ते जाती है। सबसे कम एनर्जी पहले लेवल में और इनफाइनाइट पर सबसे ज्यादा। अगर लोअर एनर्जी लेवल में इलेक्ट्रॉन है और हायर में जाना चाहता है तो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा तो हायर में जाएगा, और हायर से लोअर में आएगा तो एनर्जी डिफरेंस के बराबर रेडिएशन एमिट करता है, है कि नहीं। और जिन ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन घूम रहा होता है उस ऑर्बिट की एनर्जी फिक्स होती है, इसलिए उसको हम लोग, उन ऑर्बिट्स को हम लोग स्टेशनरी ऑर्बिट के नाम से पुकारते हैं। इतना ही तो पढ़ा।
लेकिन ये जो बोर साहब मॉडल दिए वो मल्टी इलेक्ट्रॉन के लिए वैलिड नहीं था। ये जो बोर साहब ने मॉडल दिया, सबसे जो इंपॉर्टेंट मॉडल न्यूमेरिकल पर्पस से होता है, पूछा भी जाता है इसमें, हम लोग लंबा टाइम तक इसको पढ़ेंगे भी। ये सिर्फ यूनी इलेक्ट्रॉन, वन इलेक्ट्रॉन स्पेसिस के लिए वैलिड था, एक ही इलेक्ट्रॉन के लिए वैलिड था, मल्टी इलेक्ट्रॉन के लिए वैलिड नहीं था। यानी ऐसा स्पेसिस, ऐसा एटम, ऐसा आयन जिनके पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है, उनके लिए ही सिर्फ ये मॉडल वैलिड है भाई, है कि नहीं? तो छठा के बाद सातवां पॉइंट ये, this model is valid for a species. Species क्या हो सकता है? एटम हो सकता है, आयन हो सकता है, हैविंग ओनली वन इलेक्ट्रॉन। ये बड़े काम का पॉइंट है, एक ही इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल देखो बच्चे, हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन? एक ही होता है। हीलियम के पास कितना इलेक्ट्रॉन? दो होता है। हीलियम एटम में दो इलेक्ट्रॉन, एटॉमिक नंबर दो, दो प्रोटॉन दो इलेक्ट्रॉन। तो क्या हीलियम के लिए अप्लीकेबल है? नहीं है। हीलियम के लिए Bohr model is not applicable. एक इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, दो है तो एक इलेक्ट्रॉन निकालेंगे कैसे? सिखाया था, एक पॉजिटिव चार्ज मिल गया ना इसको, एक पॉजिटिव का मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, दो इलेक्ट्रॉन था, एक पॉजिटिव चार्ज आया तो कैसे आया? एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो इसके पास एक ही बचा ना, अब इसके लिए अप्लीकेबल है। बार बार कहेंगे इस पॉइंट को, ये पूछता भी है, Bohr model is applicable only for species having one electron. एक ही इलेक्ट्रॉन जिसके पास है उसी के लिए वैलिड है, दूसरे मतलब जिसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन है, मल्टी इलेक्ट्रॉन है, उसके लिए वैलिड नहीं है। लिथियम एटॉमिक नंबर थ्री, तो इलेक्ट्रॉन भी थ्री, क्या वैलिड है? नहीं। एक प्लस दिया, एक इलेक्ट्रॉन निकला तो अभी भी दो है, एक ही इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तो प्लस टू कर दिया, दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो अब एक बचा गया ना, तब इसके लिए वैलिड है। यानी उस स्पेसिस चाहे आयन या एटम में एक ही इलेक्ट्रॉन होना चाहिए उसके लिए वैलिड होगा, मल्टी इलेक्ट्रॉन के लिए वैलिड नहीं है। बेरिलियम प्लस थ्री, चार होता है, तीन निकाल दोगे, तीन निकालने का मतलब प्लस थ्री करोगे तो इसके लिए वैलिड होगा, है कि नहीं? और क्या भाई, ओवरऑल एटम न्यूट्रल होता, होना ही होना है।
Overall atom is neutral, जितना प्रोटॉन उतना ही इलेक्ट्रॉन, यानी पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज बराबर होता है। इसमें कुछ समझाने वाली बात तो है नहीं। और क्या, एक और पॉइंट जो कि पहले भी हम लोग पढ़ चुके थे रदरफोर्ड मॉडल में, ये बैलेंस कैसे होता है, ये फोर्स कैसे बैलेंस होता है, इलेक्ट्रॉन जो सर्कुलेट घूम रहा होता है और न्यूक्लियस जो पॉजिटिव चार्ज है। तो वही जो सिखाया था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। कौन सा force of attraction? Coulombic force, centripetal force जिसको कहते हैं, between electron and nucleus balances, जो कि सेंट्रीपिटल फोर्स है, अंदर की ओर जो फोर्स लगता है ना अट्रैक्शन की वजह से, सेंट्रीपिटल कहते हैं। Balances centrifugal force acting on electron away from nucleus. यानी कि अभी हम लोग देखेंगे, डिराइव भी करेंगे, रेडियस वगैरह निकालेंगे, तो एक अंदर की ओर फोर्स है जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में लग रहा है, कूलम्बिक फोर्स, एक पॉजिटिव दूसरा निगेटिव अट्रैक्ट करेगा अंदर की ओर फोर्स, और एक सर्कुलर मोशन में पार्टिकल जो इलेक्ट्रॉन है घूम रहा है, तो सर्कुलर मोशन में कोई एक पार्टिकल घूम रहा होता है तो उस पर एक और फोर्स लगता है बाहर की ओर, आउटवर्ड फोर्स, जिसको हम लोग कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, है कि नहीं? एक रस्सी है और उसमें पत्थर बांध करके नचाते हो तो अंदर में एक टेंशन फोर्स लगा रहा है, टेंशन फोर्स उस रस्सी के कारण, और बाहर में पत्थर जो है ना तुम्हारे हाथ में नहीं आ रहा ना, बाहर भी नहीं फेंका रहा है, क्यों? क्योंकि बाहर की ओर भी एक फोर्स है जो कि उसके सर्कुलर मोशन के कारण हो रहा है, इसको हम लोग सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। और ये फोर्स दोनों बराबर है, अंदर वाला सेंट्रीपिटल और बाहर वाला सेंट्रीफ्यूगल बराबर है। यही अगर रस्सी छूट जाए हाथ से तो टेंजेंशियली भागता है, है कि नहीं? बाहर की ओर जो है पत्थर भागना शुरू कर देता है, यानी बाहर की ओर फोर्स लग रहा था, वो तो तुम पकड़े हुए थे, टेंशन फोर्स लगाए हुए थे रस्सी में, इसी वजह से वो बैलेंस था। इधर से फोर्स गायब और उधर वाला अगर एक्टिंग है तो अचानक से वो बाहर की ओर फेंका जाता है। तो यहां पर भी वही बात है, इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिवली चार्ज्ड जो न्यूक्लियस है एक दूसरे के बीच में कूलम्बिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अंदर की ओर सेंट्रीपिटल और बाहर की ओर फोर्स सर्कुलर मोशन की ओर के कारण जो है सेंट्रीफ्यूगल, ये दोनों ही फोर्स आपस में बैलेंस करते हैं, है कि नहीं? तो ये सारे पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स को लिखो और उसके बाद फिर अब हम लोग निकालते हैं रेडियस और वेलोसिटी।
कोई भी एक इलेक्ट्रॉन सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है, अरे भाई तो उसकी कुछ रेडियस भी तो होगी। क्या रेडियस है, किस वेलोसिटी से मूव कर रहा है, कितनी उसकी एनर्जी है, क्या टाइम पीरियड है, क्या फ्रीक्वेंसी है। तो बहुत सारा चीज यहां पर हम लोग कैलकुलेट करने वाले हैं। यानी न्यूमेरिकल पर्पस से अब यहां पर काफी चीज होने वाला है। एक एक पॉइंट को ध्यान से देखोगे और डेरिवेशन भी, क्योंकि जो स्टूडेंट IIT एडवांस का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनसे डेरिवेशन पर भी क्वेश्चन पूछ लेता है। यानी सिर्फ फार्मूला अगर याद है तो उससे काम नहीं चलेगा, आपको डेरिवेशन भी ढंग से देखना पड़ेगा कि किस तरह से आया है, क्योंकि बेसिक डेरिवेशन पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है, खास करके IIT एडवांस में। तो देखो भाई, सर्वप्रथम हम लोग कैलकुलेट करना सीखेंगे रेडियस। बड़ा इंटरेस्टिंग है, calculation of radius of orbit, nth orbit कह लो। ऑर्बिट नंबर क्या हो सकता है, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, यानी एन का वैल्यू एक, दो, तीन, चार, पांच, एक पॉजिटिव इंटीजर होगा। तो किसी भी एनथ ऑर्बिट के लिए रेडियस हमको कैलकुलेट करना है, इसमें इलेक्ट्रॉन सर्कुलेट कर रहा है, घूम रहा है, कितना होगा, कैसे निकालेंगे। देखो भाई, तो हमारे पास जो है ये हो गया न्यूक्लियस, और कोई एक, एक ही ऑर्बिट बना रहे हैं, है तो इनफाइनाइट, बहुत सारे ऑर्बिट हैं, लेकिन हमने एक ऑर्बिट बनाया, ये ऑर्बिट बनाया, इसी को एनथ ऑर्बिट कह दिया। और मान लिया कि एटम का एटॉमिक नंबर जो है जेड से रिप्रेजेंट करते हैं ना, तो जेड है, तो न्यूक्लियस पर जो चार्ज होगा वो कितना होगा ये भी सोच सकते हैं। चार्ज और न्यूक्लियस, तो जेड का मतलब क्या, जेड प्रोटॉन है, लेकिन प्रोटॉन पर चार्ज उतना ही होता है जितना कि इलेक्ट्रॉन पर होता है, बस साइन का फर्क होता है ना। तो एक अगर प्रोटॉन होता तो चार्ज ई के बराबर होता, दो होता तो टू ई, थ्री होता तो थ्री। तो जेड अगर तुम्हारे पास नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो कि एटॉमिक नंबर है, तो चार्ज न्यूक्लियस पे कितना होगा, प्लस, प्लस तो होगा ही होगा क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है, प्रोटॉन पॉजिटिव होता है, और कितना प्रोटॉन है, जेड है, तो एक प्रोटॉन पर ई के चार्ज के बराबर, तो जेड पर प्लस जेड ई। ई का मतलब क्या, ई पर जो चार्ज होता है उसका मैग्नीट्यूड 1.6 इंटू टेन पर माइनस नाइनटीन, इजंट it.
और इसको हम लोगों ने Q1 कह दिया, इस चार्ज को कह दिया ये Q1 है, चार्ज Q1। तो ये Q1 हमारे पास चार्ज होगा। और देखो भाई ये हो गया न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस। यही इलेक्ट्रॉन महोदय सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहे हैं, ये वेलोसिटी का डायरेक्शन हो गया, इसी का परपेंडिकुलर सर्कुलर ऑर्बिट में ऐसे घूम रहा है, और वेलोसिटी भी कह दिया, वी क्या वेलोसिटी, और इलेक्ट्रॉन हो गया जो कि घूम रहा है। और इस इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज उसको हमने Q1 कह दिया। इस इलेक्ट्रॉन महोदय पर जो चार्ज है इसको हमने Q2 कह दिया, Q1 तो इसको हमने कहा ही है, ये Q2 हो गया, और Q2 negative है, Q1 positive है और Q2 negative है क्योंकि इलेक्ट्रॉन है, तो कैसा फोर्स लगेगा, अंदर की ओर फोर्स लगेगा ना। और ये डिस्टेंस r मान लो भाई, ये डिस्टेंस r, यही r तुमको निकालना है, ये डिस्टेंस r है। तो एक अंदर की ओर फोर्स लग रहा है, देखो अंदर की ओर फोर्स, कौन सा फोर्स कहते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स, जो कि कूलम्बिक फोर्स होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो कूलम्बिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ये किसके बराबर होता है, सिखाया था अगर दो चार्ज है तो K Q one Q two upon R square, K Q one Q two upon R square. Centripetal force का हम मैग्नीट्यूड लेना चाह रहे हैं, मैग्नीट्यूड अंदर की ओर फोर्स उसका मैग्नीट्यूड। अब Q1 तुमको पता है, Q2 तुमको पता है, बताओ भाई के, के का वैल्यू तुमको पता है ना, nine into ten power nine होता है, सिखाया था पीछे में, पहले ये दूसरे क्लास में सिखाया था। तो के लिखा जो कि कांस्टेंट है, nine into ten to the power nine के बराबर, one upon four pi epsilon naught के बराबर होता है, पहला लेक्चर में सिखाया था। Q1 का वैल्यू क्या, ये Q1 कह दिया प्लस जेडी, तो जेडी रहने दिया, और Q2 क्या, ई, तो गुने ई। मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, साइन नहीं लगा रहे क्योंकि एक अंदर की ओर फोर्स और एक बाहर की ओर फोर्स, तो दोनों का मैग्नीट्यूड मॉड ले रहे हैं। तो सेंट्रीपिटल फोर्स होगा तो निगेटिव, निगेटिव का मतलब क्या, अट्रैक्शन, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, लेकिन उसके मैग्नीट्यूड की बात करें, इतना मैग्नीट्यूड फोर्स लग रहा है centripetal force, Coulombic force of attraction अंदर की ओर, एंड डिवाइड बाय क्या, आर स्क्वायर. अब एक बाहर की ओर फोर्स, अरे भाई सिर्फ यही अगर फोर्स लग रहा होता सेंट्रीपिटल फोर्स अंदर की ओर, तो ये तो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस में तुरंत घुस गया होता। ऐसा होता है नहीं, कोई भी पार्टिकल एक सर्कुलर मोशन में घूम रहा होता है तो एक बाहर की ओर भी फोर्स लग रहा होता है भैया। कौन सा फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। बार बार कह रहे हैं ना, इतना बार कह रहे हैं कि तुम लोग को याद हो गया होगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। फिजिक्स में ही पढ़ोगे सर्कुलर मोशन में, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की ओर, और ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है एम गुने ए। कोई भी न्यूटनियन फिजिक्स का मतलब क्या, फोर्स क्या होता है, मास गुने एक्सेलरेशन। सर्कुलर मोशन में पार्टिकल घूम रहा होता है तो एक्सेलरेशन होता है we square upon are.
तो m गुने ए एक्सेलरेशन होता है we square upon are, तो m v square upon r, ये हो गया centrifugal force, v square upon r ना एक्सेलरेशन होता है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। तो ये तुम्हारे पास सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हो गया जो कि बाहर की ओर एक्ट कर रहा है, और ये सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो अंदर की ओर, मैग्नीट्यूड दोनों मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, एक अंदर की ओर और एक बाहर की ओर, एक अंदर एक बाहर, दोनों का मैग्नीट्यूड ले लिया। अब ये इलेक्ट्रॉन ना तो इधर जा रहा है ना तो इधर जा रहा है, सर्कुलर मोशन में घूम रहा है, तो दोनों फोर्स बराबर होगा तभी तो। अब काम हो गया क्या भाई, तो ये वाला फोर्स ये वाला फोर्स दोनों बराबर होगा। तो लिखते हैं, तो कह सकते हैं कि के जेड ई स्क्वायर बटा R square it is equal to बाहर वाला फोर्स सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कितना, M V square upon R. ये हो गया इक्वेशन नंबर वन। एक इक्वेशन मिल गया, रेडियस निकालना चाह रहे हैं पहले। एक और इक्वेशन तुम्हें पता है, कौन सा इक्वेशन, अभी तो पढ़े थे, तीसरे पॉइंट में पढ़े थे, out of infinite orbits electron सिर्फ उन्हीं ऑर्बिट में घूम रहा होता है जिसका कि एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम क्या, एम वी गुने आर, लीनियर मोमेंटम गुने radius vector M V, P हो गया लीनियर मोमेंटम गुने आर, एम वी आर, इसको बोलते हैं एंगुलर मोमेंटम। सर पढ़े नहीं है, पढ़ोगे अभी, बस खाली फार्मूला सीखना है, इसको बोलते हैं एंगुलर मोमेंटम, है कि नहीं। कहां पढ़ेंगे, फिजिक्स में पढ़ोगे। तो एम वी आर ये एंगुलर मोमेंटम हुआ, ये किसके बराबर, N H upon two pi के बराबर होता है, N H upon two pi. ये एच क्या, प्लैंक्स कांस्टेंट लास्ट क्लास में सिखाया था। एन क्या, यही एन तो ऑर्बिट नंबर है, यही एन एथ ऑर्बिट है एन, जो कि एक दो तीन चार पांच कुछ भी हो सकता है। ये हो गया भैया इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब क्या करेंगे, यहां से v का वैल्यू निकाल करके ना, v का वैल्यू यहां से क्या हो जाएगा, N H upon two pi M R. इस वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट करेंगे। ये जो v का वैल्यू आया इक्वेशन वन में पुट करो, <coughs> तो पुट करने पर ना हमारे पास एक फार्मूला आ जाता है रेडियस के लिए, और इस फार्मूले को याद कर लेना है एनथ ऑर्बिट के लिए, रेडियस के लिए। खतरनाक सा फार्मूला है, बार बार पढ़ने से याद होता है। एन स्क्वायर एच स्क्वायर, थोड़ा इसको छोटा करें, आर के लिए formula N square H square divide by four pi square M K Z E square. Sir क्या ये फार्मूला याद रखना जरूरी है? बिल्कुल। कभी-कभी क्वेश्चन जो है डेरिवेशन पे पूछ देता है और कभी-कभी हो सकता है यही वाला फार्मूला ही पूछ दे, तो इस फार्मूला को याद करना जरूरी है। या अगर भूल गए हो तो फटाक से इन इक्वेशन को लिख करके ये यहां तक पहुंचने आना चाहिए। लेकिन चूंकि इस फार्मूले का उपयोग बहुत जगह पर आने वाला है अभी डेरिवेशन में, इसलिए इस फार्मूले को याद कर लोगे। मेरे साथ बोलेगा आर क्या रेडियस हुआ एनथ ऑर्बिट का, ऑर्बिट का बेसिकली जिसमें कि इलेक्ट्रॉन एनथ में ऑर्बिट में घूम रहा है। क्या formula? N square H square, N क्या ऑर्बिट नंबर, एच क्या Planck's constant, divide by four pi square M K Z E square. K क्या एक कांस्टेंट है जिसका कि value nine into ten power nine होता है। जेड एटॉमिक नंबर है उस एटम का, ई इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है, मास इलेक्ट्रॉन का है, पाई तुमको पता है। इस फार्मूले को याद कर लेना भैया। तो पहले यहां तक नोट करो, उसके बाद रेडियस का क्या न्यूमेरिकल वैल्यू होगा वो निकालेंगे। समझ में आया कैसे किया? दो तरह का फोर्स है बच्चे, एक है अंदर की ओर जो फोर्स लग रहा है जिसको हम लोग सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं, है कि नहीं? और एक सर्कुलर मोशन के कारण जो फोर्स बाहर की ओर लग रहा है उसको हम लोग कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। यानी इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस के चारों तरफ एनथ ऑर्बिट में घूम रहा है उस पर दो तरह का फोर्स है, एक अंदर की ओर जो कि चार्ज के चलते, ये Q2 कह दिया, ये Q1 कह दिया। Q1 क्या है? एटम में जो न्यूक्लियस बिल्कुल सेंटर में है, पॉजिटिव चार्ज, तो इस पर Q1 कैसे निकालोगे? जितना तुम्हारे पास प्रोटॉन है जिसको कि एटॉमिक नंबर भी कहते हैं, एक प्रोटॉन पर इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज होता है, तो Z है अगर एटॉमिक नंबर तो Z proton है, तो Z proton पर चार्ज कितना होगा? Z गुने E, पॉजिटिव चार्ज Q1 कह दिया। और इलेक्ट्रॉन दूसरा चार्ज इसको Q2 करें, निगेटिव है, ये निगेटिव, ये positive, force of attraction, magnitude की बात करें तो अंदर में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, जिसका कि एक फार्मूला सिखाया था, K Q1 Q2 divide by R square. R क्या डिस्टेंस है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में, यही आर निकालना है हमें। और बाहर की ओर जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है, सर्कुलर मोशन में कोई भी पार्टिकल घूम रहा होता है उसके चलते जो फोर्स लगता है बाहर की ओर उसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। और उसका फार्मूला होता है M V square upon R. Basically M गुने ए है, न्यूटनियन फिजिक्स लग रहा है ना, एम गुने ए, ए क्या acceleration due to gravity, acceleration, G होता है acceleration due to gravity, A क्या सिंपली एक्सेलरेशन। अब ये जो एक्सेलरेशन लग रहा है यहां पर, वो सर्कुलर मोशन वाला होता है, तो उसका फॉर्मूला भी होता है V square upon R, V square upon R. तो M V square upon R centrifugal force. अब ये दोनों फोर्स बराबर कर दिया, मैग्नीट्यूड भी दोनों बराबर कर दिया, अंदर की और बाहर की ओर बराबर कर दिया, बराबर कर दिया तो एक इक्वेशन ये मिला। और ये थ्योरी से angular momentum N H upon two pi के बराबर होता है, v का value N H upon two pi M R, इस फॉर्मूले से v का वैल्यू निकाल करके जो आया ना, v का वैल्यू यहां पर पुट कर दिया तो r का वैल्यू हमारे पास आ जाएगा, जो कि फॉर्मूले से आया N square H square divide by four pi square M K Z E square. क्या आया? N square H square divide by four pi square M K Z E square. याद आया क्या है भाई बोलो? N square H square divide by four pi square M K Z E square. अब इस आर को अगर न्यूमेरिकल वैल्यू देना चाहें तो हमको बहुत सारा वैल्यूज का पता है, एच का वैल्यू पता है, पाई का वैल्यू पता है, मास का वैल्यू पता है इलेक्ट्रॉन का, के का वैल्यू पता है, इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वो हमको पता है, तो रेडियस निकल जाएगा, है कि नहीं? देखोगे सब ध्यान से। तो थोड़ा सा हम यहां पर हम मिटाते हैं इसको। अब आइए देखिए सब, रेडियस का फार्मूला आया N square H square divide by four pi square M K Z E square, isn't it. अब हमको पता है एच का वैल्यू कितना, six point six two five into ten to the power minus thirty four joule second. Pi का वैल्यू तुमको पता है थ्री पॉइंट वन फोर। मास किसका, इलेक्ट्रॉन का, जो पार्टिकल घूम रहा है केजी में, सब एसआई यूनिट में, तो nine point one into ten to the power minus अट्ठाईस ग्राम होता है। किलो में एक हज़ार से डिवाइड करेगा तो माइनस थर्टी वन पावर, इतना क्या केजी, मास किसका, इलेक्ट्रॉन का। के का वैल्यू सिखाया था nine into ten to the power nine SI unit में, और ये क्या इलेक्ट्रॉन पर चार्ज है, कितना होता है, मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. सारा वैल्यू को यदि इसमें हम पुट कर दें तो रेडियस के लिए हमारे पास फॉर्मूला आता है zero point five two nine multiplied by ten to the power minus ten, ऊपर में एन स्क्वायर नीचे में जेड, इतना वैल्यू मीटर में आता है, इतना मीटर।
अब मीटर में ना याद करके इस फॉर्मूले को याद रखा जाता है एंगस्ट्रन में। तो ten to the power minus ten metre में एक एंगस्ट्रन होता है, यानी कि रेडियस एनथ ऑर्बिट का आया 0.529 टेन पर माइनस टेन मीटर में एक एंगस्ट्रन। तो इसको टेन पर माइनस टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो कैंसिल आउट होकर के एंगस्ट्रन में आ जाएगा। N square upon Z, N क्या ऑर्बिट नंबर, जेड क्या एटॉमिक नंबर, इतना क्या आया एंगस्ट्रन। अब इस फार्मूला को आपको याद कर लेना है। ये एक करोड़ पचहत्तर स्टार का फार्मूला, अर्थात very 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 important formula radius के लिए। यानी इस फार्मूला को अगर याद नहीं करोगे तो तुमसे न्यूमेरिकल सॉल्व हुआ ही नहीं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूला, और इसको याद ही नहीं कर लेना है, याद का पावर पांच कर लेना है, है कि नहीं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूला। क्या फार्मूला है रेडियस का? 0.529, ऊपर में एन स्क्वायर, नीचे में जेड, एन स्क्वायर नीचे में जेड। किस में आएगा? एंगस्ट्रन में। एन क्या है? ऑर्बिट नंबर, जेड क्या है? एटॉमिक नंबर। किसी भी ऑर्बिट के लिए एन दो तीन चार जो भी दिया रहेगा, और किसी भी एटम अगर दे दिया तो जेड हमें पता है, हम रेडियस उस ऑर्बिट का निकाल सकते हैं। आंसर मीटर में नहीं, किसमें? एंगस्ट्रन में। तो एक फार्मूला आया, बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला है। अब इसमें हम ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये जो रेडियस भाई साहब है ना, वो directly proportional to N square, यानी ऑर्बिट के स्क्वायर का directly proportional and inversely proportional to Z है। Directly proportional to N square, inversely proportional to Z है ये। तो ये फार्मूला आपको बढ़िया से याद कर लेना है, नोट कीजिए इसको। तो रेडियस कैलकुलेट करने में कौन सा फार्मूला न्यूमेरिकल पर्पस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है? ये वाला 0.529 into N square upon Z, किसमें? एंगस्ट्रन में, जहां एन क्या? Orbit number, N is orbit number, और ये जेड क्या? एटॉमिक नंबर एटम का। एंगस्ट्रन में आंसर तुम्हारे पास आएगा। इस फार्मूला को दो बार, चार बार, दस बार, पंद्रह बार लिखो, दिमाग में घुमाओ, एकदम बिल्कुल रटा हुआ या होना चाहिए, याद होना चाहिए। तो रेडियस आ गया भाई। अब वेलोसिटी निकालते हैं। वेलोसिटी और रेडियस का फार्मूला निकाल करके दोनों का न्यूमेरिकल एक साथ करेंगे।
तो कैलकुलेशन हम लोगों ने रेडियस का सीख लिया किसी भी एटम का एनथ ऑर्बिट के लिए। अब यहाँ पर वेलोसिटी सीखते हैं कि वेलोसिटी एनथ ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन है, वेलोसिटी किसका निकालोगे? इलेक्ट्रॉन का। किस ऑर्बिट में? एनथ ऑर्बिट में। तो वेलोसिटी हमको कैलकुलेट करना है, तो इसके लिए तो एक फार्मूला are का तुम्हारे पास है और एक और फार्मूला, इस फार्मूले को हमने रहने दिया क्योंकि इस फार्मूले का हमें इस्तेमाल पड़ेगा हर जगह। तो चलो भैया ये तो आर है ही है, और एक और फार्मूला था M V R it is equal to N H upon two pi. अब यहां से v का वैल्यू क्या हो जाएगा, v is equal to N H upon two pi M R होगा कि नहीं होगा? N H divide by two pi M R इधर डिनोमिनेटर में आ गया। अब यही जो है आर का वैल्यू ये वाला उठा करके यहां पर तुमको पुट कर देना है इस आर के जगह पर। खतरनाक सा होगा लेकिन कुछ तो होगा। और फिर वेलोसिटी का हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा। तो क्या उसको वेरिएबल के रिस्पेक्ट में रटना है? नहीं रटना, रटना सिर्फ ये था वेरिएबल वाला। तो देखो हम रख रहे हैं तो v is equal to N H divide by two pi m और आर वाला ये वाला value N square H square divide by four pi square M K Z E square है कि नहीं? कुछ जो कॉमन टर्म है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वेलोसिटी का फार्मूला हमारे पास आ जाएगा। ये देखो एन एच से एन एच कैंसिल आउट होगा, ये टू पाई से टू पाई, टू पाई गुने टू पाई, ये तुम्हारे पास फोर पाई स्क्वायर आ जाएगा, यानी ऊपर आ गया टू पाई, तो दोनों चार, ये पाई, ये मास मास गया काम से, के जेड ई स्क्वायर, और नीचे में एन एच से कैंसिल आउट हो गया ये एन गुने एच। और देखो एसआई यूनिट में हमें के का वैल्यू पता है, ई का वैल्यू पता है, एच का वैल्यू पता है, तो सबका वैल्यू अगर हम पुट करें, यानी ऑन पुटिंग वैल्यू किसका, के का, ई का एंड एच का, अगर हम पुट करें जो अभी हमने वैल्यू रखा था रेडियस निकालने के लिए, तो वेलोसिटी के लिए एक बड़ा ही सुंदर बहुत ही ब्यूटीफुल फार्मूला निकल करके आता है, उसको याद कर लेना है। क्या आता भाई, 2.19 into ten to the power six multiplied by ऊपर में जेड नीचे में एन, इतना मीटर पर सेकेंड, इतना मीटर पर सेकेंड। ये वेलोसिटी का फार्मूला जो आया ये भी एक करोड़ पचहत्तर स्टार। सर एक करोड़ पचहत्तर स्टार का मतलब क्या? एक करोड़ पचहत्तर स्टार का मतलब सिर्फ इतना कि इस फार्मूला को याद किए हुए तुमसे न्यूमेरिकल नहीं होगा, इतना सिर्फ मतलब।
हम ऐसे बार बार बोलते हैं स्ट्रेस डालने के लिए कि इस फार्मूला को आपको याद करना ही करना ही करना ही है, इसके बिना न्यूमेरिकल आपसे सॉल्व नहीं होगा। तो इस फार्मूला को क्या करना है बच्चे, याद का पावर कितना, 5, यानी बहुत बार रिवाइज करके इसको लिख करके याद कर लो, अदरवाइज न्यूमेरिकल तुमसे सॉल्व नहीं होगा। जहां पर जेड, देखो ध्यान से, सब एस में पुट किया तो डायरेक्टली तुम्हारे पास मीटर पर सेकंड में आएगा वेलोसिटी। ये जेड क्या एटॉमिक नंबर, ये एन क्या ऑर्बिट नंबर, यानी बेसिकली ये जो वेलोसिटी साहब हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जेड है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एन है। यानी गिवन एटम के लिए जेड फिक्स हो गया, कोई एक एटम जैसे हीलियम है तो जेड उसका फिक्स हो गया, तो जैसे जैसे दूर जाओगे एन का वैल्यू बढ़ेगा तो वेलोसिटी का वैल्यू घटेगा, ये भी समझ में आना चाहिए ना, inversely proportional to orbit number. और अगर एन गिवन है, एन अगर फिक्स कर दिया और दो अलग अलग एटम है, तो जिस एटम का एटॉमिक नंबर ज्यादा होगा उसका वेलोसिटी ज्यादा होगा। Velocity directly proportional to Z, inversely proportional to orbit number. Note करो, यानी अभी के लिए दो फार्मूला तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, उसके बिना तो काम ही नहीं चलेगा। एक रेडियस वाला फार्मूला, एक वेलोसिटी वाला फार्मूला। रेडियस वाला formula 0.529 N square upon Z angstrom और वेलोसिटी वाला formula 2.19 into ten to the power six Z upon N metre per second. Note करो। तो रेडियस और वेलोसिटी का दो फार्मूला हम लोगों ने पढ़ा। रेडियस एंगस्टन में याद करना है और वेलोसिटी को तुम्हें याद करना है मीटर पर सेकेंड में। तो चलो भाई शुरू करते हैं न्यूमेरिकल्स। आज तो दो ही चीज सीखेंगे, एक के रेडियस निकालना और एक वेलोसिटी। और भी बहुत सारा चीज में हम लोग सीखेंगे, एनर्जी निकालना, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, फिर टाइम पीरियड क्या होता है, फ्रीक्वेंसी क्या होता है, बहुत सारे चीज इसमें हम लोग कैलकुलेट करना सीखेंगे। तो अभी तक दो फार्मूले का ज्ञान होना बहुत जरूरी है, एक रेडियस का और दूसरा वेलोसिटी का। तो चलो अब आक्रमण करते हैं न्यूमेरिकल्स पर। फार्मूला को ध्यान में रखना है, थ्योरी को ध्यान में रखना है। Question number 1, calculate radius and velocity, दोनों एक ही बार निकाल लेते हैं भाई। ऑफ क्वेश्चन का part A, second orbit, of H, H का मतलब क्या, हाइड्रोजन, यानी second orbit n equal to 2, orbit number 2 में इलेक्ट्रॉन का क्या वेलोसिटी होगा और क्या रेडियस होगा ऑर्बिट का, ये दो चीजें निकालना है। तो फार्मूला तुम्हें बिल्कुल बढ़िया से याद हो जाना चाहिए। देखो हम इधर में फार्मूला लिख दे रहे हैं, एक है रेडियस का फार्मूला और एक है वेलोसिटी का। रेडियस का फार्मूला मनी मन बोलेगा 0.529 ऊपर में एन स्क्वायर नीचे में जेड, लेकिन आंसर किस में आना होगा, एंगस्ट्रॉम में। वेलोसिटी का 2.19 इंटू दस का पावर छः ऊपर में जेड नीचे में एन, किसमें, मीटर पर सेकंड में। यही दो फार्मूला तो अभी सीखे हैं, ये फार्मूला अगर याद है तो फटाफट तुमसे न्यूमेरिकल सॉल्व होता जाएगा। पहला क्वेश्चन, सेकेंड ऑर्बिट हाइड्रोजन। तो सर्वप्रथम हम लोगों ने देखा कि इसमें ऑर्बिट जो है सेकेंड अर्थात एन का वैल्यू 2 है, हाइड्रोजन है यानी जेड भी तो चाहिए, एटॉमिक नंबर हाइड्रोजन का कितना, 1 है। तो रेडियस निकालते हैं, रेडियस क्या फार्मूला, 0.529, देखो उधर में रखे हुए हैं, डायरेक्ट उधर से देख करके यहां पर वैल्यू पुट करेंगे। एन का वैल्यू 2, तो 2 का स्क्वायर 2 दूना 4 बटा जेड कितना, 1। आंसर किसमें आने वाला है, एंगस्ट्रॉम में। आपके पास ऑप्शन में ना एंगस्ट्रॉम में ही देता है जनरली रेडियस का, क्योंकि रेडियस जो होता है बहुत छोटा होता है, तो एंगस्ट्रॉम में ही लिखने में ठीक लगता है। यानी बेसिकली तुम्हारे पास आंसर आ गया, गुना उना कर लेंगे, 4 गुने 0.529 इतना एंगस्ट्रॉम, ये आंसर हुआ रेडियस के लिए, एक आंसर आया। और क्या पूछा, वेलोसिटी पूछा, उधर फार्मूला है ना 2.19 इंटू टेन टू the power six, ऊपर में क्या जेड, जेड कितना 1 और एन ऑर्बिट नंबर 2, ये क्या आ जाएगा मीटर पर सेकेंड। तो इसको कैलकुलेट कर लिया, आंसर तुम्हारे पास आ गया भाई, इजी। नोट करो। अभी हमें क्वेश्चन देंगे और उस क्वेश्चन का आंसर फटाक से मुझे बताओगे। क्वेश्चन का पार्ट बी वही चीज निकालना है, रेडियस और वेलोसिटी ही निकालना है। फोर्थ ऑर्बिट, of H E plus. देखो हीलियम के लिए तो होगा नहीं ना, ये जो थ्योरी है बोर मॉडल वैलिड है ऐसे स्पेसीज, ऐसे एटम या ऐसे आयन जिसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो हीलियम नहीं होगा, एच ई प्लस लिखा हुआ रहेगा। एच ई प्लस का चौथा ऑर्बिट के लिए बच्चे तुम्हें बताना है कि क्या रेडियस होगा और क्या वेलोसिटी होगा। फटाक से लिख करके हमको मैसेज करो, अभी हम देखेंगे, देखते हैं कितना बच्चा कर पाता है। उसी फॉर्म में रहने दो, यानी फाइनल गुना उना करके नहीं लिखना है तुम्हें, जैसे मैं लिख रहा हूं उसी फॉर्मेट में हमको लिख करके बताओ। किसी का हुआ भाई, जरा देखें। Aditya Kumar 0.529 multiply radius बता रहा है बच्चा, ठीक है, मल्टीप्लाई बाई 8। आदित्य कुमार दुबे, एक आंसर आया हमारे पास। नरेश कुमार यादव 8.48, प्रेम शंकर 0.529 मल्टीप्लाई बाई 8। इसी फॉर्मेट में ऐसे ही ऐसे, अब गुना भी कर लो तो कोई दिक्कत नहीं है। अरे फटाफट करो सब भाई, इतना आसान क्वेश्चन है। नरेश कुमार 2.2 डिवाइड बाई 4। एक बच्चा बहुत बड़ा नाम लिखा है 1 जी एम, ऐसे नाम नहीं यार, जो तुम्हारा एक्चुअल नाम हो उसी नाम से आया करो। रिस्पांस फटाफट होना चाहिए। देखो तुम्हारे बगल में फार्मूला अभी हमने लिखा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर ये फार्मूला लिखा हुआ नहीं रहेगा तो फिर कैसे करेगा। वाहिद 4.232, आनंद कुमार 0.529 मल्टीप्लाइड बाई 8, ठीक है। अमन कुमार 0.529 मल्टीप्लाइड बाई 8, सिंपी कुमारी भी ठीक है, वही आंसर है 0.529 मल्टीप्लाइड बाई 8। फटाफट करो, फटाफट, सीखते भी रहना है, खाली पढ़ने से थोड़ी ना होता है। और ये फार्मूला सबको बढ़िया से याद होना चाहिए। शिशु कुमार सही आंसर बेटा, 0.529 मल्टीप्लाइड बाई 8। विपुल गुड, सही है। अब तो सबका आंसर आ रहा है, लेकिन ध्यान रहे फार्मूला तुम्हारे सामने लिखा है, वैल्यू पुट कर रहे हो, आंसर आ जा रहा है। ये फार्मूला दिमाग में बिल्कुल बना हुआ रहना चाहिए, दिमाग में एकदम बिल्कुल फिक्स होना चाहिए। प्रिंस कुमार भी ठीक है।
ठीक है आदित्य कुमार दुबे, ठीक है, वेलोसिटी, इस वेलोसिटी भी ले आया, ten power six multiplied by two, अच्छा बहुत बढ़िया, यानी वेलोसिटी भी निकाल लोगे। सीधे सीधे फार्मूला पुट करो और तुम्हारे पास आंसर आ जा रहा है। मैच करोगे, देखो जिसने भी किया हुआ होगा क्या फाइंड आउट करना है यार, फार्मूला तुमको याद है, हमको एन पता करना है और जेड पता करना है। एन तो दिया ना, फोर्थ ऑर्बिट का मतलब क्या, एन दे दिया क्या चार, और क्या ये जेड कैसे पता करोगे, एटम को देख करके, आयन को देख करके, कौन सा आयन है, हीलियम, तो हीलियम के लिए जेड का वैल्यू कितना होगा, दो होता है। सर ये चार्ज के आने से जेड पर कोई प्रभाव पड़ेगा? बिल्कुल नहीं। चार्ज पॉजिटिव हो चार्ज निगेटिव हो, एटम का एटॉमिक नंबर फिक्स होता है, यानी जो बेसिकली आयन का होगा उसी एटम का भी उतना ही होगा। प्रोटॉन की संख्या पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, एटॉमिक नंबर पर चार्ज के आने या जाने से, इलेक्ट्रॉन के भागने या आने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता। एटॉमिक नंबर हीलियम का दो तो एच प्लस का भी कितना, दो। आप उस फार्मूले में पुट करो ना भाई, R equal to zero point five two nine N square, N का वैल्यू कितना चार, तो चार चौका सोलह, एन बटा जेड दो, तो आंसर हो गया तुम्हारे पास आठ गुने zero point five two nine, किसमें, एंगस्ट्रॉम में। एक आंसर आ गया। इससे दुनिया में क्या आसान चीज हो सकता है। और क्या पूछा, वेलोसिटी का फार्मूला है ना उधर, क्या two point one nine into दस का पावर छह, जेड कितना दो, और कौन सा ऑर्बिट, चौथा ऑर्बिट, तो आंसर तुम्हारे पास आ गया, किसमें, मीटर पर सेकेंड में, खाली दो से डिवाइड कर देना मीटर पर सेकेंड, यानी कितना two point one nine into दस का पावर छह बटा दो, यानी one point zero zero eight लगभग इंटू टेन पावर सिक्स, इतना मीटर पर सेकेंड। आंसर आ गया है कि नहीं। तो कोई भी तुम्हारे पास एटम या आयन दिया हुआ रहे, हम वेलोसिटी या रेडियस कैलकुलेट कर सकते हैं। कभी कभी क्वेश्चन उल्टा पूछ देता है। उल्टा क्या पूछेगा, अब उल्टा ये पूछेगा कि रेडियस दे देगा और एटॉमिक नंबर पूछ देगा। जैसे यहां पर देखो, radius of second orbit of an ion, is equal to 2 into 0.529 angstrom. Identify the ion and calculate radius of its fifth orbit. ऐसे कभी-कभी क्वेश्चन पूछेगा, खाली उसी को घुमा दिया। ये दोनों फार्मूला तुमको याद होना चाहिए। वेलोसिटी भी पूछ सकता था, रेडियस पूछा है, फिफ्थ ऑर्बिट का वेलोसिटी भी पूछ सकता है। चलो हम वेलोसिटी भी पूछ लेते हैं, रेडियस एंड वेलोसिटी है कि नहीं, रेडियस एंड वेलोसिटी भी पूछ लिया बच्चे, दोनों चीज पूछ लिया। इस क्वेश्चन में क्या है, कहता है कि सेकेंड ऑर्बिट कोई भी एक स्पेसीज है जिसको आयन कह रहा है, उसका वैल्यू दे दिया रेडियस का, सेकेंड ऑर्बिट का दो गुने zero point five two nine angstrom. तो बताओ कि कौन सा आयन है, यानी जेड अगर मिल जाए तो आयन पता चल जाएगा, और अगर वो जेड मिल गया तो रेडियस और वेलोसिटी पांचवें ऑर्बिट का कितना होगा ये पूछता है। तो कैसे करोगे, पहले क्या दिया, रेडियस दिया, फार्मूला लिखोगे क्या, 0.529, ऊपर में क्या एन स्क्वायर, नीचे में क्या जेड। अब ये रेडियस दिया हुआ है, कितना दिया, दो गुने zero point five two nine, isn't it. इधर लिखा 0.529 गुने एन, कौन सा ऑर्बिट, सेकेंड ऑर्बिट, तो दो दूना चार बटा जेड, यही तो हमको नहीं पता, ये आपस में कैंसिल आउट हो गया तो जेड का वैल्यू मिल गया कितना, दो। जेड का वैल्यू दो किसके लिए, हीलियम के लिए होता है। तो हीलियम तो एटम है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन नहीं दो इलेक्ट्रॉन है, तो आयन पूछा, पूछा भी आयन, आयन ही होगा ये, तो एच प्लस आंसर हो गया। जेड का वैल्यू दो, अर्थात आयन क्या है, एच प्लस, एक आंसर ही आया। अगर जेड पूछता तो जेड का वैल्यू दो होता। क्वेश्चन का एक पार्ट हो गया। Also calculate radius and velocity fifth orbit के लिए। अब जो है जिसके लिए रेडियस और वेलोसिटी पूछ रहा है, एन इक्वल टू क्या है, पांच है। जेड तो तुमको मिल गया कितना, दो, तो रेडियस पूछा, क्या फार्मूला, 0.529 एन स्क्वायर, तो पचास पच्चीस अपॉन जेड बटा दो, ये किसमें आंसर आएगा, एंगस्टन में। पांचवें ऑर्बिट के लिए रेडियस मिल गया। वेलोसिटी का क्या फार्मूला, 2.19 इंटू दस का पावर छह जेड, जेड कितना निकाला है तुमने, दो भाई, और ऑर्बिट नंबर कौन सा, पांचवा के लिए पूछ रहा है, फिफ्थ ऑर्बिट, सॉल्व कर लोगे इतना मीटर पर सेकेंड। यानी उसी फार्मूला को घुमा करके फिरा करके बहुत तरह का क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोग कुछ और न्यूमेरिकल लेंगे और अगले क्लास में जारी रहेगा, कुछ न्यूमेरिकल तो करेंगे करेंगे और जारी रहेगा इसी करस्पॉन्डिंग और भी चीजें। एनर्जी कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, किसी भी ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो टोटल एनर्जी कितना होगा, पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, काइनेटिक कितना होगा, तीनों में रिलेशनशिप क्या होगा, etcetera. And those things are very very important. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ATOMIC STRUCTURE में बोर मॉडल ही है। और कुछ फार्मूले हैं, उन फार्मूले को इस्तेमाल कैसे करते हैं वो अगर आ जाए तो ATOMIC STRUCTURE पर तुम्हारा कमांड हो जाएगा। तो चलो बच्चे आज के लिए इतना ही। Thank you very much, good night, जम के पढ़िए।